बॉलिवूड एक्टूर शुशान सिंग राजपूर जिनके निधन को डेट साल से जादा का वक्त बीच चुका है और आज सभी लोग सेलिब्रेट कर रहे थी साल 2022 यानि की न्यू यर का सेलिब्रेशन आपको बता दें कि जोहां पर शुशान सिंग राजपूर को डेट साल क का वक्त बीच चुका है लेकिन आज भी शुशान को उनके फैंस नहीं भूल पा रहे शुशान के फैंस अकसर सोशल मीजिया पर अपने फेवरिट स्टार शुशान को याद करते हैं ऐसा ही कुछ हुआ न्यू यर के इस खास मौके पर जब शुशान सिंग राजपूर के फ बहन शुशान की तरफ से उनके एकाउंट और उनके फैंस को नुई यर विश करते हुई शुशान की अकाउंट पर शुशान की सपोस्पर सभी का ध्याम किया और सभी ने, फैन्स ने जड़् से जड़् इस post पर reaction दिया एक फैन ने लिखा, थे भगवान, मेरा दिल धक्ष से रह गया एक और दूसरे फैन ने लिखा, हमें लगा कि शायद शुषांट सिंग राजपूत है हम तुम्हें बहुत मिस्ट करते हैं शुषान सिंग राजपूत आखरी सास तक तुम्हें नियाय मिले इसकी दुआ भी करते हैं बता दे कि शुषान सिंग राजपूत का निधन 14 जून 2020 को हुआ था शुषान के निधन के बाद शुषान से जुड़ी तमाम खबरे शोशल मीडिया पर वाइरल भी हुई थी और ऐसे में शुषान सिंग राजपूत को लेकर लगतार शोशल मीडिया पर कई तरह की कैमपन भी चलाए गए थे जिसके जोलते ये केस मुंबाई पुलिस और बिहार पुलिस से सीबिया तक तो पहुचा लेकिन लगता है कि सीबिया भी अब इस मामले की सिर्फ जाची कर रही है क्योंकि अभी तक सीबिया की तरफ से शुषान सिंग राजपूत मामले पर कोई भी अपडेट नहीं आई ह सवाल ये है कि आखिर डेड़ साल का वक्त बीट जाने के बाद भी और नए साल की शिरवाद भी हो चुकी है कि क्या सवाल ये है कि क्या सीबिया शुषान सिंग राजपूत को इंसाफ दिला पाए कि या फिर नहीं क्या सीबिया की तरफ से शुषान के मामले पर कोई पूठेगी उतना ही अब सीबिया इन सवालों को देखी यह और हो सकता है कि इन सवालों को देखने के बाद सीबिया खुद सबके सामने आए और केस की जाच में अब तक क्या हुआ और जाच कहां तक पहुची इस पर अपनी सफाई भी दे आज के लिए सिर्फ अतना ही